हाय डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं अपने इस चैनल पर। और आज की इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं किसी बिंदु आवेश के कारण कुछ दूरी पर उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, वो भी किस नियम की सहायता से, गॉस के नियम की सहायता से। इससे पहले भी इस टॉपिक को डिस्कस किया जा चुका है कि किसी बिंदु आवेश के कारण कुछ दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, जो कि वो किसकी सहायता से निकाला गया था, कूलाम के नियमानुसार और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की सहायता से। दोनों फॉर्मूलों को यूज करते हुए हम कूलाम के नियम की सहायता से और किसकी सहायता से, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की सहायता से हम ये कैलकुलेट कर लिए थे कि कुछ दूरी पर उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता is equal to one upon four pi epsilon naught into Q by R square होता है। ठीक है, इसी टॉपिक को बिल्कुल आज हम गॉस के नियम की सहायता से डिस्कस करने वाले हैं। क्या करेंगे, एक कर लेते हैं कितने का, प्लस क्यू कूलाम का चार्ज, जो कि यहाँ पे हमने दिखाया भी है इस फिगर में। प्लस क्यू कूलाम का एक आवेश है, इस आवेश से कितनी दूरी पर, आर दूरी पर उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमको चाहिए। कहाँ पर, ये जो पॉइंट पी है, इस पॉइंट पी पर हमको क्या बताना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बताना है। तो क्या करेंगे हम, जितनी दूरी पर हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जानना चाहते हैं उतनी ही दूरी की त्रिज्या को लेकर के गॉसियन सरफेस का हम क्या करते हैं, कल्पना करते हैं, गॉसियन पृष्ठ को सपोज कर लेते हैं। ठीक है, तो कर लिया गया, स्मॉल आर त्रिज्या का एक गॉसियन पृष्ठ बना लिया गया। ठीक है, अभी इस पॉइंट पी पर, और ये गॉसियन सरफेस है, उस टोटल गॉसियन सरफेस का ए जो होगा या एरिया होगा A equal to four pi R square होता है, क्योंकि हमें जानते हैं किसी गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। ठीक है, उसमें से हमने क्या लिया, एक अल्पांश एरिया लिया, बहुत ही स्मॉलेस्ट पार्ट में डीए लिया। उस डीए का जो डीए वेक्टर बनता है वो हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर बाहर की तरफ बनेगा, यानी ये डीए का डायरेक्शन हो जाता है, डीए वेक्टर का डायरेक्शन हो जाता है। ठीक उसी तरीके से यहाँ पे ई, ई कौन है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, तो ये प्लस क्यू आवेश से लंबवत बाहर की तरफ वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का भी डायरेक्शन होता है, जो कि इस फिगर में हमने दर्शाया हुआ है। यानी ई वेक्टर और डीए वेक्टर के बीच का जो एंगल होगा वो कितना होगा, जीरो डिग्री होगा। क्यों, क्या जो आवश्यकता थी इन सबको कैलकुलेट करने की, क्योंकि हम ये जानना चाहते हैं जो डीए एरिया है, इस डीए एरिया से कितना वैद्युत फ्लक्स गुजर रहा है, कितना वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं, इस चीज़ को हम कैलकुलेट करना चाहते हैं। कहाँ के लिए, इस डीए एरिया के लिए। अगर हम डीए एरिया के लिए यानी अल्पांश एरिया के लिए जान जाते हैं तो टोटल का टोटल इस पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए भी हम जान सकते हैं, किसकी सहायता से, समाकलन की सहायता से। तो चलिए आते हैं, देखते हैं। मान लिया गया एक प्लस क्यू कूलाम का आवेश जिससे स्मॉल आर दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक है, फिर क्या करना है, माना आवेश स्मॉल आर त्रिज्या का गॉसीय पृष्ठ से घिरा हुआ है, पृष्ठ के सतह पर स्थित बिंदु P है और अल्पांश क्षेत्रफल डीए तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई वेक्टर है। यदि डीए से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स कितना है, डी फाई ई हो, तो हम डी फाई ई को कैलकुलेट करते हैं। क्यों डी फाई ई, क्योंकि ये डीए ही बहुत ही अल्पांश है, इसलिए वैद्युत फ्लक्स भी क्या होगा, बहुत ही कम मात्रा में होगा। तो d phi is equal to E vector dot D A vector. ठीक है, ये वैद्युत फ्लक्स निकालने का फॉर्मूला होता है, बहुत ही पुराना सा। तो ये डॉट को ओपन करेंगे तो E D A cos zero बनेगा, क्योंकि इनके बीच का एंगल कितना है, जीरो डिग्री है, तो E D A cos zero आ जाता है। और ई डी ए का जीरो इज इक्वल टू का जीरो की वैल्यू कितना होता है, वन होता है, तो E into D A use कर लेंगे। अब हम पूरे पृष्ठ के लिए, अभी डी ए के लिए तो हम जान रहे थे, लेकिन अब कैलकुलेट करेंगे पूरे पृष्ठ के लिए कितना हो जाएगा, तो फाई ई अगर वो टोटल हो जाता है तो कितने का, इतने का क्लोज इंटीग्रेशन करेंगे और ई इंटू डी ए हो जाएगा, क्योंकि इतना इज इक्वल टू क्या है यहाँ पर ई डी ए है, तो ई डी ए इस्तेमाल कर लिया गया। ई क्या होगा यहाँ पे कांस्टेंट होगा उस पॉइंट के लिए, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, निश्चित होगी, वो बाहर आ जाती है ई। और डी ए के लिए हम four pi R square use कर लेते हैं, क्योंकि हम ये जानते, जानते हैं ए इज इक्वल टू क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होगा यहाँ के लिए, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसको बना लिया जाता है। और फिर गॉस के नियम से हम जानते हैं phi is equal to Q upon epsilon naught होता है, ठीक है ना। तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड रेडी कर लेंगे, जिसमें एल एच एस क्या होता है, बिल्कुल सेम सेम होता है, और आर एच एस भी क्या हो जाएगा, तब सेम सेम हो जाएगा। तो इक्वल कर दिया जाए E into four pi epsilon four pi R square is equal to Q upon epsilon naught हो जाता है। और ई इज इक्वल टू यहाँ से लिखेंगे तो one upon four pi epsilon naught into Q by R square हो जाता है। यानी इस फार्मूले को हम गॉस के नियम से भी प्राप्त कर सकते हैं, और एक तो इससे पहले भी फार्मूला था जो हम कूलाम के नियम की सहायता से वेरीफाई करते थे, ठीक। यह भी एक प्रकार का क्या है, गॉस के नियम का अनुप्रयोग है, और उसी अनुप्रयोगों में से यह भी एक होता है जो अक्सर एग्जाम में आता रहता है, इसलिए यहाँ इसको भी डिस्कस करना आवश्यक हो जाता है, ठीक। आशा करते हैं टॉपिक आपको अच्छे तरीके से समझ में आया हो। Thank you.